और रायफुर्ट से बड़ी खबर है जहां चुनाव से पहले कॉंग्रेस ने बड़ा दाउं खेला है टी एस सिंग देव को ड्यूपटी सियम बनाया गया है बीजेपी नेताओं का कॉंग्रेस पर तन जाया है इसमें टी एस सिंग देव खुश नहीं है ऐसा ब्रिज मोहन अग्रवाल का कहना है टी एस सिंग देव को जुन जुना पकड़ाया गया है रमन सिंग का कहना है तो कहीं न करें टी एस सिंग देव को ओपन वक्रमेंटरी बनाया जाने के बाद से वारतिय जन्तापार्टी की तरफ से लगातार सियासी बियान बाजी का सामना करना पड़ रहा है प्रफियासी देव को एक अनुवचारिक पद दिया है 36 गड़ की तिहास में पहली बार उपमुखिमंदरी का पद वो भी 120 दिन के लिए जिसमें से दो मेहने अचार सहीता में लग जाएंगे 60 दिन के लिए उपमुखिमंदरी बनाया बाबा को जुन्धुना पकड़ा दिया लिए अब बाबा बहुत प्रसंद दिख रहे थे धाई धाई साल के वादा के बाद साथ दिन का उपमुखिमंदरी पद जो जो अधिकार जिनके पास कुछ नहीं हो और ऐसे भी उनकी हालत क्या थी वो बार बार व्यक्त कर चुके थे तर भादा नहीं हो जित सकता है